नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में कक्षा दस विज्ञान के महत्वपूर्ण टॉपिक्स को लेकर के आ गया हूं। जी हां दोस्तों, पूरी बुक के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आज की इस वीडियो में आपको बता दूंगा। एक एक टॉपिक को आप लोग अपनी नोट्स में लिख लीजिएगा और अच्छे से इनकी प्रिपरेशन कर लीजिएगा। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपके भी 90 प्लस साइंस में आने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक टॉपिक को आपको अच्छे तरीके से बताते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो, जितने भी टॉपिक के सामने स्टार लगा हुआ है ये समझ लेना ये इंपॉर्टेंट है, और जिसके सामने डबल स्टार लगा हुआ है ये समझ लेना है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी कि इसे तो एग्जाम के पेपर में आना ही आना है जहाँ पर डबल स्टार है, ठीक है ना। तो देखिए एग्जाम से पहले एक एक टॉपिक को तैयार कर लेना, पूरा पाठ पढ़े हो या ना पढ़े हो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो पहला टॉपिक है दोस्तों, सबसे पहला उपचयन तथा अपचयन अभिक्रियाएं। बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है, दोनों में कभी-कभी अंतर भी पूछ लेता है, तो इन दोनों की परिभाषा आप लोग याद कर लीजिएगा। दूसरा टॉपिक है ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं, इन दोनों के बीच भी अंतर पूछ लिया जाता है। तीसरा नंबर इंपॉर्टेंट टॉपिक है विकृत गंधिता तथा संक्षारण, ठीक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये यहाँ पर तीन टॉपिक मैंने बताए पहले चैप्टर की। अब पहला चैप्टर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो पढ़ें या ना पढ़ें वो आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन इतना आप जरूर तैयार कर लें पहले चैप्टर में, ठीक है ना। ये तीन टॉपिक आपको जरूर आने चाहिए। उसके बाद चौथा देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है धावन सोडा, बेकिंग सोडा तथा प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग एवं निर्माण की विधियां। बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है। कोई ना कोई सोडा या फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस में से उपयोग और निर्माण की विधि आपसे जरूर पूछी जाएगी, किसी एक सोडे की या फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस की, ठीक है ना। यहाँ पर देखो पांचवा इंपॉर्टेंट टॉपिक है पीएच मान की जानकारी। पीएच मान में आपसे पूछा जा सकता है कि पीएच मान क्या है, इसका हमारे दैनिक जीवन में क्या महत्व है, अम्ल तथा क्षारक की हम जो है अम्ल तथा क्षारक को पीएच मान के आधार पर कैसे बांटा जाता है, तो ये सब चीजें आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। छठवां नंबर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सक्रियता श्रेणी, बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है। कई सेटों में, दो से तीन सेटों में ये क्वेश्चन जरूर आता है, सक्रियता श्रेणी या फिर इसी का दूसरा नाम है वैद्युत रासायनिक श्रेणी, ठीक है ना। तो एक ही है, दोनों एक ही है, ठीक है ना। सातवां देखिए धातु और अधातु की अभिक्रियाएं भी कई बार पूछ ली जाती हैं, तो इन पर भी थोड़ा बहुत नजर आप लोग दे दीजिएगा। आठवां नंबर है दोस्तों उदासीनीकरण अभिक्रिया, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देख सकते हो मैंने स्टार लगा रखा है। तो भैया उदासीनीकरण अभिक्रिया बहुत ही आसान है और आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। नौवां नंबर है उभयधर्मी ऑक्साइड, ठीक है ना। दसवां नंबर है क्लोर क्षार प्रक्रिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद देखिए ग्यारहवां नंबर क्या है, विरंजक चूर्ण के उपयोग, बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला ये भी टॉपिक है, ठीक है ना, विरंजक चूर्ण के उपयोग। पहली बात तो आपको बता दूं दोस्तों, जितने भी टॉपिक हैं ये हर साल कई ना कई सेट में जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन इन टॉपिक्स में भी कुछ ज्यादा खास हैं जिनके सामने मैंने स्टार लगा रखा है, ठीक है ना। इन्हें अगर आप नहीं याद करेंगे तो भैया आपका स्कोर जरूर गड़बड़ होगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, ठीक है ना। देखो एस्टरीकरण अभिक्रिया, ये तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि मेरे हिसाब से शायद ये चार से पाँच सेटों में पूछा जाता होगा, ठीक है ना। तेरहवां देखो साबुनीकरण अभिक्रिया, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। उसके बाद देखो चौदहवां नंबर एल्कोहल के गुणधर्म तथा उपयोग। पंद्रहवां नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है साबुन की सफाई प्रक्रिया एवं मिसेल के बारे में, ठीक है ना। कभी कभी केवल आपसे मिसेल के बारे में भी पूछ लिया जाता है, साबुन की सफाई प्रक्रिया तो ज़्यादातर ही पूछा जाता है, ठीक है ना। कभी कभी दोनों के बारे में पूछ लिया जाता है। सोलहवां नंबर देखो एथेनॉइक अम्ल के गुणधर्म, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला पॉपुलर टॉपिक है। सत्रहवां नंबर देखो आयनिक यौगिक का महत्व, ठीक है ना। अठारह नंबर क्वेश्चन देखो तन्यता तथा आघात वर्धनीयता। उन्नीसवां नंबर देखिए भर्जन तथा निस्तापन में अंतर, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिनके सामने स्टार है। बीसवां नंबर देखिए एक्वारेजिया की संपूर्ण जानकारी। देखो एक्वारेजिया का जो है अलग नाम है अम्लराज। अम्लराज के नाम से भी आपसे पूछा जा सकता है कि अम्लराज क्या है या किस काम आता है, या फिर एक्वारेजिया क्या है या किस काम आता है, ठीक है ना। इक्कीसवां नंबर हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया क्या है, या फिर इसी को संकलन अभिक्रिया के नाम से भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखिए प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें आपको टिप्पणी लिखने के लिए भी दे देता है। तेईसवां नंबर देखो मनुष्य में पाचन का सचित्र वर्णन, ये यहाँ पर बायो शुरू होता है, ठीक है ना। आगे आपके बायो के क्वेश्चंस आएंगे। देखिए चौबीसवां नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक दोहरा परिसंचरण, बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है। पच्चीसवां नंबर देखिए मनुष्य के हृदय की सचित्र संरचनाएं एवं कार्यविधि, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है हृदय के बारे में, ठीक है ना। या फिर मनुष्यों में पंपिंग, खून का पंपिंग कैसे होता है, ये अलग तरीके से भी आपसे पूछ लिया जाता है। छब्बीसवां नंबर देखो मनुष्य में श्वसन का सचित्र वर्णन, श्वसन कैसे होता है, ये सब चीज़ें फेफड़ों की संरचना के बारे में भी पूछ लेता है इस टॉपिक के अंतर्गत। सत्ताईसवां नंबर देखिए मानव मस्तिष्क की क्रियाविधि भी कई बार पूछा है बोर्ड एग्जाम में। अट्ठाईसवां नंबर देखिए नेफ्रॉन की संरचना, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे तो मैं कहूंगा कि दोस्तों चाहे पूरी किताब मत पढ़ना, लेकिन ये टॉपिक तो बिल्कुल ही मत भूलिएगा, नेफ्रॉन बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला चीज़ है, ठीक है ना। उसके बाद देखो उनतीसवां नंबर मनुष्य में उत्सर्जन का सचित्र वर्णन, ठीक है ना। तीसवां नंबर टॉपिक देख लीजिए मुकुलन की संपूर्ण जानकारी। इकतीसवां नंबर नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन। बत्तीसवां नंबर मादा जनन तंत्र का वर्णन, ठीक है ना, कई बार ये भी पूछे गए हैं। तैंतीसवां नंबर परिवार नियोजन की विधियां, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चौंतीसवां नंबर देखिए समजात अंग तथा समरूप अंग, ठीक है ना, इन दोनों में अंतर भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। उसके बाद देखो डीएनए तथा आरएनए में, सॉरी देखिए अंतर यहाँ पर लिख लेना, ठीक है ना, डीएनए तथा आरएनए में अंतर यहाँ पर लिख लेना, या फिर ऐसा लिख लेना कि डीएनए तथा आरएनए का हमारे जीवन में महत्व, ये भी कई बार पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट छत्तीसवां टॉपिक देख लीजिए प्रतिरोधों का समांतर क्रम संयोजन। उसके बाद देखो यहाँ पर आपका डेरिवेशन आता है, ठीक है ना, छत्तीसवां सैंतीसवां दोनों डेरिवेशन है। इसमें आपको व्यंजक निकालने के लिए कहा जाता है, यानी समांतर क्रम संयोजन और क्या कहते हैं श्रेणी क्रम संयोजन, और इसी समांतर क्रम को पार्श्व क्रम संयोजन भी कहते हैं, तो दोनों का नाम चेंज करके भी पूछ सकता है, ठीक है ना। तो ये दोनों डेरिवेशन है, कोई ना कोई एक जरूर आएगा, ठीक है ना इसमें से।
अड़तीसवां नंबर देखो, विभव तथा विभवांतर में अंतर क्या होता है। उनतालीसवां नंबर देखो, विद्युत वाहक बल क्या होता है, परिभाषा के रूप में इसे दो दो तीन तीन अंक में पूछ लेता है। चालीसवां नंबर देखो, फ्लेमिंग का दाएँ तथा बाएँ हाथ का नियम, और कभी-कभी दोनों नियमों में अंतर भी पूछ लेता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इकतालीसवां देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट, विद्युत मोटर की क्रियाविधि तथा संरचना बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसके उपयोग भी पूछ लिए जाते हैं कि विद्युत मोटर के उपयोग क्या है, ठीक है ना। उसके बाद देखो भाई, विद्युत जनित्र की क्रियाविधि तथा संरचना, इन दोनों में से एक आएगा, ठीक है ना, या फिर अथवा में दोनों आ सकते हैं। जैसे पहला देगा विद्युत मोटर की क्रियाविधि संरचना अथवा विद्युत जनित्र की क्रियाविधि तथा संरचना, दो में से एक तो कंफर्म है कि आएगा, ठीक है ना। तिरालीसवां नंबर देखो, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण या फिर वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ या फिर विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण भी आपसे पूछा जा सकता है। चौवालीसवां नंबर मैक्सवेल के नियम, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ये भी है। उसके बाद देखो, वृत्ताकार पास के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है ना। छियालीसवां नंबर आर्मेचर क्या है, ये भी कई बार पूछा गया है। सैंतालीसवां नंबर पर्यावरण संरक्षण क्या है, पर्यावरण को संरक्षित रखने के तरीके आपसे पूछे जा सकते हैं, या फिर जल संरक्षण के बारे में भी यहाँ पर पूछ लेता है। ओके, तो यहाँ पर देखो अड़तालीसवां नंबर टॉपिक परिनालिका क्या है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया भी है। उनचासवां नंबर देखो, परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र, मोस्ट इंपॉर्टेंट। पचासवां नंबर देखो, विद्युत शक्ति क्या है, ठीक है ना, विद्युत शक्ति के बारे में आपसे पूछ लेगा, इसका प्रतीक क्या है, इसके सूत्र का जो है निगमन कीजिए, तो ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है स्नेल का नियम। स्नेल का नियम भी कई बार पूछा गया है, ठीक है ना। बावन नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, वर्ण विक्षेपण क्या है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर कई लोग कहेंगे इस ब्लैक स्टार का क्या मतलब है, तो देखिए ये जो है पीडीएफ बनाते समय गलती की गई है, तो इस पर ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है ना। इस ब्लैक स्टार का मतलब भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। तिरपन नंबर देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंद्रधनुष कैसे बनता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछा गया है। चौवन नंबर देख लीजिए, ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते बल्कि तारे टिमटिमाते हैं, इसका कारण क्या है, ठीक है ना। पचपन नंबर देख लीजिए, वायुमंडलीय अपवर्तन क्या है, इसको परिभाषित करो, ये भी कई बार पूछा गया है। छप्पन नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, अपवर्तन के नियमों का उल्लेख कीजिए, अपवर्तन के नियम क्या हैं उसका वर्णन कीजिए, ठीक है ना। सत्तावन नंबर देखिए, उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना, या फिर यहाँ पर अवतल दर्पण द्वारा भी कह दिया जाता है। अट्ठावन नंबर देख लो, दृष्टि दोष क्या है तथा इसके प्रकारों का वर्णन करो, ये भी कई बार पूछा गया है। उनसठ नंबर क्वेश्चन देखो, मानव नेत्र की संरचना, ठीक है ना, इसका जो है सचित्र वर्णन करने के लिए कह दिया जाता है। साठ नंबर देखिए, ओम का नियम क्या है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, ओम का नियम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे तो भूलना ही नहीं भाई तैयार करने में। तो आज की इस वीडियो में मैंने पूरी साइंस के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इस वीडियो में मैंने बताया है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। और इन क्वेश्चंस को जरूर तैयार कीजिएगा बोर्ड एग्जाम से पहले, ताकि आपका फुल मार्क्स आ सके, ठीक है ना। जरूरी नहीं है कि आप चैप्टर वाइज पूरा पढ़ें, आप ऐसे क्वेश्चंस को कम समय में ज़रूर तैयार करें ताकि आपका कोर्स पूरा खत्म हो सके, ठीक है ना। मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।